शहडोल से आ रही ये खबर हर किसी को चौंका सकती है। संभागीय मुख्यालय की सबसे बड़े शासकीय मेडिकल चिकित्सालय में 30 नवंबर की आधी रात से बिजली, पानी, लिफ्ट, अग्नि सुरक्षा जैसी सेवाएँ बंद हो सकती है। इसकी वजह कोई तकनीकी खामी नहीं, बल्कि प्रशासनिक हीला हवाली बताया जा रहा है। हालाँकि प्रशासनिक स्तर पर सुविधा बहाली के प्रयास अब शुरू हो गए हैं। दरअसल इन सेवाओं में लगी निजी एजेंसियों का अनुबंध 30 नवंबर को समाप्त हो रहा है और अब तक इसके लिए अनुबंध नहीं कराया गया है और न ही नए अनुबंध पर काम हो रहा है। पिछले 12 महीनों से फैज ब्रदर्स एजेंसी को एक पैसा भी भुगतान नहीं हुआ है। ऐसे में एजेंसी ने पत्राचार करते हुए कहा कि 30 नवंबर की आधी रात से उक्त सेवाओं पर काम बंद कर दिया जाएगा। यदि ऐसा हुआ तो मेडिकल कॉलेज की व्यवस्था पर विपरीत असर पड़ सकता है। मेडिकल कॉलेज में प्रतिदिन 300 से अधिक मरीज चेकअप कराने आते हैं। वर्तमान में 250 से अधिक मरीज भर्ती हैं। प्रसूति वार्ड के अलावा ऑपरेशन व सभी प्रकार की चिकित्सा सुविधाएँ मिलने लगी है। ऐसे में यदि सेवाएँ प्रभावित होंगी तो मरीजों के साथ अस्पताल प्रबंधन के लिए बड़ी परेशानी खड़ी हो सकती है। शासकीय मेडिकल कॉलेज भवन का निर्माण एमआरडीसी के माध्यम से कराया गया था। भवन बन जाने के बाद जनवरी 2020 में लोक निर्माण विभाग द्वारा हैंडओवर में लिया गया था। निर्माण एजेंसी द्वारा उस समय जरूरी समझी जाने वाली सेवाएँ जारी रखी गई थी, लेकिन हस्तांतरण के बाद पीडब्ल्यूडी विभाग ने कार्यरत एजेंसियों पर ध्यान नहीं दिया। एक वर्ष से अधिक का समय बीत गया, उक्त एजेंसियों का कार्य आगे बढ़ाने या अन्य तकनीकी सेवाओं पर यह कहते जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ा जा रहा है कि विभाग के पास ना तो बजट है ना ही मैन पावर। तीस नवंबर के पहले नए अनुबंध नहीं हुए और एजेंसियों को भुगतान नहीं किए गए तो मेडिकल कॉलेज की अनेक सेवाएँ बाधित हो सकती है। इस संबंध में डीन द्वारा लगातार भोपाल स्तर पर चर्चा की जा रही है। कमिश्नर एवं कलेक्टर द्वारा भी चर्चाएँ जारी है।
हाँ, ये जो सेवाएँ हैं हमारे यहाँ, जो एक तो water treatment plant, sewage treatment plant, lift, CCTV camera, fire, इनको क्योंकि जब पीडब्ल्यूडी इनको संचालित नहीं कर सकता, पीडब्ल्यूडी पीएचई, तो इस विभाग ने इनको हमारी अनुमति के उपरांत टेंडर के द्वारा विभिन्न संस्थाओं को दी गई थी और इसका बजट हमें रूटीन में कोई स्वीकृत नहीं है। इसके लिए शासन को बार बार लिखा गया है और कमिश्नर, तत्कालीन कमिश्नर शहडोल द्वारा भी पत्र लिखा गया था और जो भी किसी कारण से बजट अभी तक सैंक्शन नहीं हुआ उसके कारण इनका भुगतान नहीं हो पाया है। वर्तमान में अभी जो इमीडिएट जो व्यवस्था की है मैंने हमारे अभी प्रेजेंट कमिश्नर साहब से मिलके, जो कि स्वशासी समिति के अध्यक्ष भी हैं, तो इनका पार्ट भुगतान हम हमारी स्वशासी समिति द्वारा करने जा रहे हैं और आगामी व्यवस्था तक इनका टेंडर तीन महीना और बढ़ाकर फिर टेंडर प्रक्रिया शुरू करके और भोपाल में भी इसके लिए माननीय कमिश्नर साहब शहडोल के, माननीय कलेक्टर मैडम, ये लोग प्रयासरत हैं और कमिश्नर चिकित्सा शिक्षा ने मुझे व्यक्तिगत भरोसा दिलाया है कि वे इसमें कार्रवाई कर रहे हैं, तो जल्दी कुछ होगा।
शहडोल से निर्मल जायसवाल की रिपोर्ट।